नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं रहस्य के पार और आज इस वीडियो में एक्सप्लेन करेंगे वैम्पायर डायरीज का सीज़न 6 का एपिसोड नंबर 13। तो चलिए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले कहना चाहूंगा प्लीज वीडियो को जरूर लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और दोस्तों के साथ वीडियो को जरूर शेयर करें जिनको वैम्पायर डायरीज बहुत ज्यादा पसंद है। तो अब शुरू करते हैं एपिसोड नंबर 13 राइट now. पहली सीन में हम बानी को देखते हैं प्रिजन वर्ल्ड के अंदर। वहां पर हम देखते हैं अपने लिए ब्रेकफास्ट बना रही है, खाने लग रही है और पता चलता है आज उसका बर्थडे है और वो बिल्कुल अकेली है इस मोमेंट पर। अब फिर हम देखते हैं अलीना जो पूरी तैयारी करी थी बानी की बर्थडे की, और वहीं पर हम देखते हैं कि पूरे बलून्स और सब कुछ लेके जाने वाली थी सीधा जेरेमी के पास, क्योंकि उसको भी इन्वॉल्व करना चाहती थी। वहीं जेरेमी बिल्कुल भी खुश नहीं था और कहता है कि जिसका बर्थडे वो तो यहाँ पर है नहीं, तुम बर्थडे सेलिब्रेट क्यों करोगे। और ये कहने के बाद अलीना समझाने की कोशिश करती है कि बानी यहाँ पर होती वो भी यही चाहती, और हम एक तरह से खुशी मनाएंगे बानी के होने पे कि वो अभी भी जिंदा है, हम उसे ढूंढ सकते हैं और तुम टेंशन मत लो, और तुमने कॉलेज का जो अपना फॉर्म है वो क्यों फेंका। और ये कहने के बाद बोलता है कि मुझे कोई इंटरेस्ट नहीं है राइट now college जाने का और ना मेरे इतने अच्छे मार्क्स आ रहे हैं। वहीं पर हम देखते हैं अलीना उसको पार्टी के लिए इनवाइट भेजती है और एक तरह से कहती है थोड़ा मूव ऑन हो अपनी लाइफ में जेरेमी। अब हम देखते हैं सेल्वेटोर हाउस के अंदर कैरोलाइन ने केक रेडी किया था और अपनी मॉम से बात कर रही थी, और वहीं पर हम देखते हैं कि वो कॉल कटने के बाद हम देखते हैं टेडी बियर की तरफ देखते हैं और दक के डर जाती है। और ये देख के स्टेफन आके बोलता है यहाँ पर हो क्या रहा है, और बोलती है कि मुझे एक तरह से टेडी बियर घूर रहा है, तुम्हें भी नहीं लगता कि ऐसा। और ये कहने को स्टेफन बोलता है ऐसा कुछ भी नहीं है, बस ये तो बानी का टेडी बियर है जो उससे बहुत पहले खो गया था। और ये कहने के बाद कैरोलाइन बोलती है कि खोया नहीं था, मैंने उसको एक तरह से चुरा लिया था क्योंकि मेरी उसके बचपन में लड़ाई हो गई थी, एज ए रिवेंज मैंने उसे चुरा लिया था। और ये सुनने के बाद स्टेफन बहुत ही ज्यादा लाइक हंसता है और कहता है कि तुम बचकाना हो बहुत ज्यादा। और ये कहने के बाद बोलती है हाँ बचकाना थी, एक तरह से मैंने बानी से रिवेंज लिया था वो टॉय चुराने के बाद। और कहती है कि मैंने उसे जंगलों में गाड़ दिया, जब मेरी मोम को पता चला है कि मैंने उसे चुराया है तो मैंने उसको जमीन में गाड़ दिया था और आसपास थोड़ी बहुत चॉकलेट रख दी थी जिससे याद रहे कहाँ पर है वो, बट शायद किसी जानवर ने खा ली होगी। और ऐसे करते चलो उसको ढूंढते हैं, उसके बर्थडे के दिन मैं उसे यही गिफ्ट दूंगी कि उसका पुराने वाला जो टेडी बियर है वो वापस ला के दूंगी। और ये कहने के बाद स्टेफन थोड़ा कंफ्यूज हो जाता है और कहता है तुम क्या कह रही हो, तुम्हें पता तो है ना तुम्हारी एक तरह से सिचुएशन क्या है, तुम समझ नहीं पा रही हो क्या। और ये कहने के बाद कैरोलाइन बोलती है हाँ मुझे सब समझ आ रहा है, मेरी माँ एक तरह से मरने वाली है, मेरी बेस्ट फ्रेंड एक तरह से अल्टरनेटिव यूनिवर्स में फंसी हुई है और मैं उसके लिए टॉय ढूंढने जा रही हूँ क्योंकि आज उसका बर्थडे है। और तभी हम देखते हैं वो वहां से चली जाती है। फिर वहीं हम देखते हैं घर के अंदर अलीना और डेवन एक साथ थे और वहां पर कपकेक खाने लग रहे थे और बोल रहे थे कैरोलाइन के आने से पहले जितने खा सकते हो खा लो, वरना फिर वो अपने टोंट मारना शुरू कर देगी। और तभी हम देखते हैं अपनी लास्ट किस के बारे में बातें करते हैं और कहते हैं it's okay, हमने एक दूसरे को किस की है। और वहीं पर हम देखते हैं कि काय की आवाज आती है और ये सुनने के बाद डेवन बोलता है ये यहाँ पर क्या कर रहा है। तभी हम देखते हैं काय वहां पर आता है और कहता है कि मैं भूल जाता हूँ घर कितना बड़ा है और वैसे मैं यहाँ पर आया हूँ ये लेटर देने के लिए, प्लीज तुम जो को दे देना। और ये कहने को दोनों कंफ्यूज हो जाते हैं कि जो को लेटर कब से देने लग गया, उसको तो मारना चाहता था।
और ये कहने के बाद बोलता है कि जब से मैं एक तरह से मर्ज हुआ हूँ मुझे बहुत बुरा फील हो रहा है, क्योंकि मेरे भाई ल्यूक के इमोशन भी मेरे अंदर आ चुके हैं, इमोशन ये वो। पहले मैं सोशियोपैथ था, इट्स ओके, बट अब लाइफ पता नहीं अजीब ही हो गई है। मुझे दूसरों के लिए बुरा फील होता है, मुझे प्यार फील होता है और बड़ा ही अजीब लगता है सब सोचने के बाद। और पता है मुझे बहुत ज्यादा बुरा फील हो रहा है लिव के लिए जो उसकी लाइफ में होगा, और ल्यूक के लिए क्योंकि वो मर चुका है इस मर्ज के लिए। मानता हूँ उसका मैजिक मेरे पास आ गया है, उसको मर्ज करके मैं ज्यादा पावरफुल हो गया हूँ। पता नहीं मुझे बहुत ही ज्यादा गिल्टी फील हो रहा था, आंखों से पानी भी आ रहा था, पता नहीं तुम्हारे भी होता है कि नहीं, मुझे तो बड़ा ही अजीब लगा। और ये कहने के बाद अलीना बोलती तुम रो रहे थे मतलब, और तभी काय बोलता हाँ ऐसा ही कुछ रोना वोना, पता नहीं मुझे अजीब सा फील हो रहा था। मैंने गूगल पे सर्च किया कि इमोशन कैसे कंट्रोल करें, पेपर पे लिख के जला दो, बट उससे भी कुछ खास फर्क नहीं हुआ। बट अलीना मुझे पता चला कि जिस तरह की तुम हर एक के अंदर कोई ना कोई अच्छा ही ढूंढ ही लेती हो, जैसे डेमन के अंदर ढूंढ ली, तुम मेरे अंदर भी ढूंढ सकती हो क्या? और ये सुनने के बाद डेमन को गुस्सा आ रहा था, बट वहीं पर अलीना बोलती है अच्छा मैं तुम्हारी हेल्प करूंगी, बट इसके बदले में तुम क्या करोगे हमारे लिए। तभी अलीना इशारा कर रही थी कि बानी की हेल्प करने के लिए, और वहीं पर हम देखते हैं उस मोमेंट पे वो असेंडेंट उसे थमा देती है, और ये देख के काय जोड़ता है और कहता है ये बिल्कुल भी नहीं जोड़ने वाला, मैंने इसको इस तरह तोड़ा था पिछली बार कि फिर से यूज ना हो सके और बानी वहां से ना निकल सके। और ये कहने के बाद हम देखते हैं कि डेमन समझ जाता है कि इसके अंदर ल्यूक के इमोशंस हैं, और ये देख के बोलता है कि आज तो बानी का बर्थडे है, वो अकेली है ना, उसकी पार्टी में कोई आएगा और उसको कितना बुरा लग रहा होगा। और ये समझने के बाद अलीना भी समझ जाती है कि उसको एक तरह से इमोशनली ब्लैकमेल करना है काय को, क्योंकि इसके अंदर ल्यूक के भी इमोशंस हैं। और ये करने के बाद हम देखते हैं कि अब काय बहुत ज्यादा बुरा फील करने लगता है और कहता है कि रियल में ऐसा है क्या, और बोलते हैं हाँ तुम इसको जोड़ना चाह सकते हो तो अच्छी बात है, और एक तरह से हम वापस ला सकते हैं, हम कुछ मैसेज तो दे सकते हैं ना। और ये कहने के बाद हम देखते हैं काय बोलता है हाँ चलो थोड़ा बहुत तो सही है, मैं सबसे ज्यादा मेगा पावरफुल हूँ अपने कवन का, तो मैं इसको जोड़ने का पूरा ट्राई करूंगा। और ये देखने के बाद काय पूछने लगता है कि तुम्हें क्या मैसेज देना है ऐसा बानी को जिससे वो आ सके। और ये कहने के बाद बोलता है कि मुझे एक पावरफुल सोर्स के बारे में बताना है बानी को जिससे कि वो वापस आ सके मैजिक यूज करके। और ये समझने के बाद अलीना को जगह पता चल जाती है कहां पर ये मैजिक मिलने वाला है। फिर अलीना पूछने लगती है डेवन तुम्हारा प्लान क्या है कि तुम्हें कैसे पता वो पावरफुल चीज क्या है जिससे बानी यहाँ पर आ जाएगी मैजिक यूज करके। और ये कहने के बाद डेवन बोलता है सोचो कोई ऐसी चीज जो ज्यादा ही पावरफुल है जो हमने सोची भी ना हो, आज नहीं है बट पहले थी। और ये कहने के बाद अलीना बोलती है कौन सी ऐसी चीज, और तभी डेवन बोलता है प्यार की एक निशानी, जादू स्टोर किया हुआ है। और ये कहने के बाद अलीना बोलती है कौन सा, जैसे कि जो ने चाकू में किया था, बोलता हाँ वैसा ही कुछ। और ये कहने के बाद बोलती है हाँ ईविल है, सबसे ज्यादा पावरफुल है, अलीना सोचो कौन है वो। और ये कहने के बाद अलीना बोलती है समझ गई, तुम साइलस की बात कर रहे हो ना, और बोलती है साइलस से जुड़ी हुई कैत्सिया, कैत्सिया से जुड़ा हुआ स्टोन जिसके अंदर कैत्सिया का ब्लड है, जिसमें उसने अपना पावर और मैजिक स्टोर कर रखा है। और ये कहने को डेवन बोलता है टडा तुम सही कह रही हो, वो स्टोन एक तरह से बैटरी है जिसको यूज करके बानी यहाँ पर आ सकती है, क्योंकि उसमें इतना सारा मैजिक है। और 1994 में वो उसी गुफा के अंदर आइलैंड के ऊपर था, और अब तो नहीं है बट उस टाइम पे वहीं पर होगा, तो आराम से बानी को अगर मैसेज देंगे तो उसे मिल जाएगा। और ये सब सुन रहा था काय, और काय बोलता है कि तुम एक तरह से अजीब कपल हो बाय द वे. और तभी वहीं पर हम देखते हैं ये सुनने के बाद जैरमी वहां पर आ जाता है और कहता है कि काय यहाँ पर क्या कर रहा है। और ये देखने के बाद हम देखते हैं कि काय हाई बोलता है उसे, बट हम देखते हैं कि जेरमी साफ इग्नोर करता है उस बंदे को। तभी अलीना जेरमी को समझाने की कोशिश करती है कि एक तरह से बदल चुका है, और ये कहने के बाद जेरमी बिल्कुल विश्वास नहीं करता और कहता है कि एक दिन में कोई नहीं बदलने वाला नेचर में, और ऐसा नॉर्मली नहीं होता है। और ये कहने के बाद डेवन बोलता है हाँ नॉर्मली दो फैमिली मेंबर मर्ज भी नहीं होते हैं, ये डिफरेंट थिंग है, तुझे समझ नहीं आएगी। और ये कहने के बाद काय बोलता है हाँ मैं समझ सकता हूँ तुम्हारी प्रॉब्लम, मेरा नेचर चेंज हुआ एक रात में, बट थिंग is ये ल्यूक का बिहेवियर है, ल्यूक ऐसा ही था, इमोशनल सेंटी ये सब, और मैं उसकी क्वालिटीज एब्जॉर्ब कर चुका हूँ। और ये कहने के बाद बोलते हैं तुम अलीना को ले लो ना, अलीना भी तो ऐसी थी, बिल्कुल रिवर्स जैसी अब है। और ये कहने को सब लोग शौक हो जाते हैं, कहना क्या चाहता है, और बोलता है अलीना पहले गुड सेल्वेटोर ब्रदर को डेट करती थी, अच्छी लड़की थी, बट अब एक वैम्पायर बन चुकी है और एक तरह से बैड सेल्वेटोर को डेट कर रही है। और ये कहने के बाद अलीना बोलती है ऐसा कुछ भी नहीं है, और तभी काय बोलता है हाँ ऐसा ही सब कुछ है, क्योंकि डेमन ने मुझे ये सब प्रिजन वर्ल्ड में बता चुका है, मेरे पास खूब टाइम था वेस्ट करने के लिए। और ये कहने के बाद डेमन आगे बढ़ता है और कहता है कि उस प्रिजन वर्ल्ड में कोई और भी है जिसे तुम्हें बचाना है, वो है बानी, और उसके लिए तुम्हें स्पेल करना पड़ेगा। और ये करने के बाद हम देखते हैं कि वापस जोड़ने की कोशिश करता है उस असेंडेंट को। अब अगली सीन में हम लिव को देखते हैं जो बहुत ही ज्यादा इमोशनल थी, और वहीं पर देखते हैं टाइलर उसके पास आता है और कहता है यहाँ से चलो, काय तुम्हें कभी भी ढूंढ के मार सकता है पूरे कवन को, उससे पहले मैं तुम्हें गायब करना चाहता हूँ यहाँ से। और ये कहने के बाद बोलती है ऐसा कुछ नहीं करना चाहती मैं, मेरा भाई मर चुका है, मैं सोची थी हम मर जो जाते तो ज्यादा बेटर था, यहाँ पर उसकी क्वालिटीज मेरे पास तो होती, मैं उसको एक तरह से याद तो रखती या फिर वो मुझे याद रखता, और यहाँ पर काय कवन लीडर बन चुका है और हम सबको एक एक करके मार देगा, इससे बेटर है कि मैं मर ही जाऊं। और ये कहने के बाद बहुत ज्यादा इमोशनल हो जाती है। और वहीं पर हम देखते हैं टाइलर उसे समझाने की कोशिश करता है कि तुम बिल्कुल टेंशन लेने वाली बात मत सोचो, इस तरह थोड़ा अपने आप पे विश्वास रखो और पॉजिटिविटी रखो, हम यहाँ से भाग जाएंगे। और ये कहने के बाद बोलती है नहीं मुझे भागना नहीं है, मुझे एक तरह से बदला लेना है और मुझे काय को जान से मारना है, और इसमें तुम्हें मेरी हेल्प करनी पड़ेगी। और वहीं पर हम देखते हैं टाइलर इस बात के लिए एग्री नहीं करता। अब फिर लिव एक तरह से मैजिक शुरू करती है और इसी पॉइंट पर टाइलर पूछते है तुम कर क्या रही हो वैसे ये, और ये कहने के बाद बोलती है कि बचपन में जब हाइड एंड सीक खेलते थे हम एक दूसरे के आंखों से देख सकते थे कहाँ छुपे हुए हैं, और मैं शायद ये ल्यूक के साथ कर सकती हूँ क्योंकि वो मर्ज हो चुका है। तभी हम देखते हैं कि वो अपना स्पेल स्टार्ट करती है और देखती है डेमन को, और ये देख के समझ जाती है कि वो सेल्वाटोर हाउस में है। और वहीं पर हम देखते हैं टाइलर बोलते हैं सेल्वाटोर हाउस में कर क्या रहा है, और ये कहने के बाद लिव बोलती है वो डेमन है भाई, वो डेमन किसी के साथ भी काम कर सकता है और मैं उसको वहां पर जाके मार दूंगी एक तरह से काय को। और वहीं पर हम देखते हैं टाइलर उसे रोकने की कोशिश करता है, कहता है कि अगर तूने उसको मार दिया तो तू खुद भी मर जाएगी क्योंकि तुम्हारा कवन लीडर है, और एक तरह से इस मोमेंट पे काय को मारना एक अच्छा आइडिया नहीं रहेगा। और ये कहने पर लिव बहुत ज्यादा गुस्सा हो जाती है और कहती है कि वैसे भी हम मरने ही वाले हैं, वो एक एक को ढूंढ ढूंढ के मारेगा, इससे बेटर है कि मैं साथ में मर जाएं। और ये कहने के बाद वहां जाने लगती है, बट तभी टाइलर उसे रोकता है और कहता है कि वो उसे प्रोटेक्ट करेगा। और तभी हम देखते हैं वो उसे किस करती है और टाइलर को बेहोश करती है अपने मैजिक से और वहां से चली जाती है। अब हम देखते हैं सेल्वाटोर हाउस के अंदर अलीना बहुत ज्यादा टेंस हो रही थी और उसी मोमेंट पे हम देखते हैं काय उन्हें एक होप देता है, कहता है कि मैं तुम्हें पूरी तरह से बानी पहुंचा सकता हूँ बट एक ग्लिम्स दिखा सकता हूँ अदर साइड का जहां पर बानी फंसी हुई है। और ये कहने के बाद अलीना खुश हो जाती है और बोलती कैसे करोगे ये, और ये कहने के बाद बोलता है मैंने पहले कभी किया तो नहीं है बट ट्राई जरूर करूंगा।
और ये कहने के बाद अपना स्पेल स्टार्ट करता है काय और कहता है मैं थोड़ा पावरफुल हूँ तो मैं आराम से कर सकता हूँ। और जैसे वो स्पेल करता है हम देखते हैं कि चारों के चारों रूम में थे जेरमी, डेमन, अलीना और काय पहुंच जाते हैं 1994 वाले उस टाइम में जहां पर बानी फंसी हुई है। वहीं पर वो बानी को देख पाते हैं और वहां पर जेरमी उसके पास जाने लगता है, बट वो किसी चीज को टच नहीं कर पाते हैं और किसी चीज को फील भी नहीं कर पाते, जिस तरह की होलोग्राम हो। वहां पर वो देखते हैं बानी को जो पुरानी वीडियोस देखने लग रही थी जो उसने डेमन के साथ शूट की थी, और ये देख के खुश हो रही थी और वहां पर एक बोतल खोलती है और पीना स्टार्ट कर देती है। और ये देखने के बाद डेमन डर जाता है और कहता है कि ये शायद अपने आप को मारने वाली है। द रीजन is हमने एक तरह से डिसाइड किया था इस बोतल के साथ कि ये बोतल पीने के बाद हम अपने आप को खत्म कर लेंगे जब हमारी सारी होप खत्म हो जाएगी। और ये कहने का तुम देखते हैं अलीना बहुत ज्यादा टेंस हो जाती है और कहती है हमें उस तक कोई मैसेज पहुंचाना होगा जिससे कि उसकी होप बनी रहे। तभी हम देखते हैं एकदम अजीब सा होता है और होने के बाद वो रियल वर्ल्ड में वापस आ जाते हैं। और ये देख के हम देखते हैं कि अलीना बहुत ज्यादा टेंस हो जाती है और कहती है हमको वापस जाना चाहिए। पर तभी हम देखते हैं काय उठता है और उसके नाक से खून आता है और कहता है ये साइन देखा तुमने नाक के खून का, अब ये मैजिक करना ज्यादा सही नहीं रहेगा क्योंकि मैं थक चुका हूँ और ये बहुत ज्यादा मैजिक लेता है। और ये कहने के बाद हम देखते हैं जेरमी टेंस हो जाता है और कहता है कि वो अपने आप को मारने वाली है, हमको उसको बचाना पड़ेगा, उसको कोई सिंबल भेजना पड़ेगा। और ये कहने के बाद काय साफ मना करता है और कहता है कि ज्यादा पावरफुल था, मैं अब नहीं कर पाऊंगा और ये कनेक्शन टूट चुका है और जल्दी से और मैजिक चाहिएगा, उतना मेरे पास नहीं है। और ये कहने के बाद हम देखते हैं कि बहुत ज्यादा टेंशन हो जाती है अलीना और कहते हैं हमको किसी तरह उसको मैसेज भेजना होगा कि हम उसकी चिंता करते हैं, उसको मरने की जरूरत नहीं है। और ये कहने के बाद डेमन पूछने लगता है कि अदर साइड पे कोई मर तो नहीं सकता ना, जैसे तुम नहीं मर पाए थे। और ये कहने के बाद काय बोलता है ऐसा कुछ नहीं है, वो मेरी पर्सनल हेल्थ है इसलिए मैं नहीं मर पाया था, बट अगर कोई और होगा और मरने की कोशिश करेगा ना तो मर सकता है। और ये सोचने के बाद जेरेमी बोलता है ऐसा करो तुम सिर्फ मुझे वहां पर भेज दो, बेटर है। फिर डेमन बोलता है एक तरह से मैंने एटलस के अंदर मार्क करके छोड़ा, उसे जाना कहाँ है, अगर वो उस लोकेशन पे पहुंच जाती है तो आराम से बच जाएगी, बस वो एटलस खोल के उस पेज नंबर को खोल के रख देना है वहां पर। और ये कहने के बाद जेरेमी बोलता है ऐसा करो फिर मुझे ही भेज दो अकेले को, शायद तुम इतना हार्वेस्ट कर सको मैजिक। और ये कहने के बाद काय बोलता है हाँ अगर मैं मेरा सारा मैजिक एक बंदे पे लगाऊं तो शायद उसे भेज सकता हूँ और उसे बचा भी सकता हूँ या फिर उसे एक सिंबल भेज सकता हूँ, बट अगर मेरा मैजिक ज्यादा बढ़ गया एकदम या फिर ज्यादा कम हो गया तो तुम वहां पर स्टक हो जाओगे हमेशा हमेशा के लिए। और तभी अलीना साफ मना करती है, बट तभी जेरेमी उसे रोकता है और कहता है अगर मैं बानी को लेके आया अच्छी बात है, नहीं लेके आया तो मैं उसके साथ अदर साइड पे होऊंगा और जब तक वो मरेगी तब तक तो उसके साथ रहूंगा। और ये कहने के बाद एग्री करता है कि वही जाएगा अदर साइड पर। अब वही हम अगले सीन में देखते हैं ड्यूक का, जहां पर हम देखते हैं मैट पहुंच चुका है एंजो के साथ और एंजो से दिखाने लगा है सैरा, सैरा सेल्वेटोर। और ये देख के मैट बोलते हैं तुम्हें क्या मतलब कोई भी हो। और ये कहने का बोलता है एक तरह से डेमन को नहीं पता कि वो जिंदा है और उसका भाई उसको गिल्ट में रख रहा है। स्टेफन ने उसको बताया नहीं है कि उसने जिसको मारा है वो सिर्फ उसकी मॉम थी, बच्ची अब तक बच चुकी है और एक तरह से तुम्हें उसको जाके एक तरह से उस पर नजर रखनी है, उससे दोस्ती करनी है। और ये कहने के बाद मैट साफ मना कर देता है, बट हम देखते हैं कि एंजो उसकी गर्दन पकड़ता है और कहता है मैं तुम्हें मारना तो नहीं चाहता बट मार दूंगा अगर तुमने मेरी बात ना मानी तो। और ये करने को उसे फोर्स करता है करने के लिए। अब फिर हम अगले सीन में देखते हैं कि सैरा दूसरी तरफ जा रही थी और मैट उसका पीछा करता है एंजो के कहने पे। और हम देखते हैं कि सैरा एक बोतल फेंकने लग रही है डस्टबिन में, बट वो नहीं जाती है। और तभी वो डालने के लिए आगे बढ़ता है मैट और कहता है मैं डाल देता हूँ। और ये देखने के बाद वो देखता है कि उसके पास कैमरा है और फोटोग्राफी कर रही है। और तभी मैट बोलता है कि मुझे भी कुछ फोटो खींचनी थी, क्या मैं तुम्हारा कैमरा यूज कर सकता हूँ? और ये कहने के बाद बोलती है हाँ तुम कर तो सकते हो, पर तुम्हें कैसी फोटो खींचनी है? और ये कहने को उसे कुछ फोटोग्राफी के बारे में पता नहीं था। और ये देख के सारा बोलती है मुझे पता है तुम सब लड़कों का, लड़की को कैमरे के साथ देखा तो मतलब फोटोग्राफी सूझ गई, बट कुछ पता नहीं है इसके बारे में। और हंसती है और बोलती है तुम्हारी गलती नहीं है, सारे लड़के ऐसे ही होते हैं। और ये कहने को बोलता है सारे नहीं होते, बस मैं तुमसे पूछना चाहता था बस। और ये कहने को बोलती है नाइस ट्राई, और बाद में मिलता है। और ये कह के वहां से चली जाती है। तभी पीछे से एंजो आता है और मैट से बोलता है उसे एक काम नहीं होता। और मैट बोलते है इसमें मैं क्या करूं, मैंने ट्राई किया, मुझे इतना ही आता है लड़कियों के पास आना जाना। और ये कहने के बाद हम देखते हैं एंजो गुस्सा आता है और कहता है तू मुझे अपनी जैकेट और फोन दे, और वो उसे छीन लेता है। और वहीं पर हम देखते हैं अगले सीन में मैट बैठा होता है चेयर पे और उसको ठंड लग रही थी। और वहीं पर हम देखते हैं उसके पास से गुजरती है एकदम सारा और कहने लगते हैं कि तुम यहाँ पर क्यों बैठे हो और तुम्हें ठंड लग रही है क्या? और ये कहना बोलता है हाँ मुझे ठंड लग रही है, मेरा दोस्त मेरा फोन वोन चुरा के ले गया यहाँ से और मेरे घर से मैं बहुत दूर हूँ। और ये कहने को बोलती है तुम्हारा घर कहाँ पर है? और तभी मैट बोलता है मिस्टिक फॉल्स में है। और ये कहने के बाद सारा बोलती है चलो कोई नहीं, मैं तुम्हें कॉफी पिलाती हूँ एक कप, और उसके बाद यहाँ से चार स्टॉप के बाद तुम्हारा मिस्टिक फॉल्स आ जाएगा, तुम्हारी बस की टिकट मैं ले दूंगी, नो प्रॉब्लम। और ये कहने के बाद उसके साथ चलने लगती है कॉफी के लिए। अब उसी मोमेंट पे हम देखते हैं कि कैरोलाइन पहुंच चुकी थी जंगलों में उस टेडी बियर को खोदने के लिए, और उसके पीछे पीछे स्टेफन भी आ चुका था। और हम देखते हैं कि स्टेफन बहुत ज्यादा बचकाना महसूस कर रहा था। नौ साल की कैरोलाइन ने वो गाड़ा था वहां पर और आसपास चॉकलेट्स रखती थी याद रखने के लिए, और यहाँ पर इतने सालों बाद आके वापस खोदना स्टार्ट करते हैं ढूंढने के लिए। और वहीं पर हम देखते हैं कि स्टेफन उसका मजाक उड़ाता है कि उसको एक तरह से और चॉकलेट दिखे शायद वही हो। और ये कहने के बाद हम देखते हैं कि अब कैरोलाइन को गुस्सा आता है और कहता है कि तुम मेरा मजाक उड़ाना बंद करो, तुमको क्या मजाक लगता है? और तभी स्टेफन बोलता है मजाक तो तुम कर रही हो ना, तुम्हारी एक तरह से दोस्त अदर साइड में फंसी हुई है, तुम्हारी मोम मरने की कगार पे, और तुम यहाँ पर एक टेडी बियर खोजने लग रही हो। और इसके बाद हम देखते हैं कि इसको गुस्सा आता है और वो पटक के मारती है स्टेफन को और उसके अल्कोहल पीने लगती है। वहीं पर स्टेफन उसे भी गिरा देता है और दोनों साइड बाय साइड गिरे थे। वो एकदम शांत हो जाते हैं कि सारी जितनी भी चीजें चल रही हैं उनको इसे ओवरकम करना पड़ेगा और ये छोटी छोटी चीजों पे लड़ना नहीं चाहिए। और वहां पर दोनों बहुत ही ज्यादा रोमांटिक थे। फिर थोड़ी देर बाद वापस वो ढूंढना शुरू कर देते हैं और अब हम देखते हैं कि उनको मिल जाता है वो टेडी बियर जो रियल टेडी बियर था बानी का। और हम देखते हैं कि उसकी हालत बहुत ज्यादा खराब थी, बट तभी हम देखते हैं स्टेफन बोलता है कोई नहीं, हम इसको एक तरह से रेनोवेट करा देंगे पूरे टॉय को। और तभी हम देखते हैं कि जैसे उसकी गर्दन पकड़ के उठाती है उसका नीचे का हिस्सा टूट के गिर जाता है और ये देख के हंसने लगते हैं दोनों।
और ये करने के बाद हम देखते हैं कि अब इमोशनल हो जाती है कैरोलाइन कि उसकी जिंदगी भी इसी तरह टूटने लग रही है। और ये करने के बाद हम देखते हैं कि स्टेफन उसे गले लगा के शांत करने की कोशिश करता है। वही हम देखते हैं इस मोमेंट पे अब काय मैजिक स्टार्ट कर चुका था और एक तरह से सिर्फ जेरमी को अदर साइड पे भेजने के लिए तैयार था, जिससे कि वो हेल्प कर सके बानी को एक मैसेज देने के लिए। वहीं पर हम देखते हैं इस मोमेंट पे अलीना बहुत ज्यादा टेंस थी और बोलती है किसका आइडिया था ये एक तरह से मरने का, और बानी को होप देनी पड़ेगी हमें। और ये कहने को बोलता है आइडिया तो मेरा ही था, जब हम इतना इरिटेटेड हो चुके थे डेली एक ही चीज को रिपीट होते होते, तो हमने सोचा था कि एक तरह से खत्म ही कर लेंगे तो ज्यादा बेटर रहेगा। और ये कहने के बाद वहां से जाने लगते हैं और वहीं पर काय पूरा मैजिक और फोकस कर रहा था सिर्फ जेरेमी पर। अब हम देखते हैं अलीना दूसरे रूम में थी और वहां पर डेमन से पूछती है कि काय ने सही कहा था कि मेरे बारे में कि जैसे मैं वैम्पायर बनी मेरी चॉइस तुम्हारी तरफ हो गई और पहले मैं बेटर थी। और ये कहने के बाद अब डेमन बोलते हैं तुम्हें इसकी सोचने की जरूरत नहीं, पहली बात तो साइकोपैथ है, नंबर टू जब तुम ह्यूमन थी एक बार प्यार करती थी, तुम स्टेफन के पास ही जा रही थी, उस रास्ते में मर के तुम वैम्पायर बनी हो, अब जो तुम हो बी हैप्पी विद it. और ये कहने के बाद उसे समझाने की कोशिश करता है और जैसे ही वो रूम से बाहर जाने की कोशिश करते हैं वो नहीं जा पाते और ये देख के दोनों टेंस हो जाते हैं कि वो घर में अंदर कैसे बंद हो चुके हैं और बाहर नहीं जा पा रहे हैं। वहीं पर हम देखते हैं काय का मैजिक अब शुरू हो चुका था और जेरेमी को लेकर अदर साइड चला गया था और वहां पर देखता है कि बानी आसपास नहीं थी और तब बोलता है कि वो मैप का एटलस में उसे खोलता हूँ। और ये कहने के बाद हम देखते हैं काय बोलता है जल्दी से हम पेज खोल और देख कहां पर वो निशान लगाया हुआ है डेमन ने उस आइलैंड का जहां पर साइलस का स्टोन मिलेगा। और ये करने के बाद वो खोलता है और जैसे वो खोलता है बोलता है कि बानी को ढूंढते हैं, बट तभी एकदम वो बुक हाथ से गिर जाती है और आर पार हो जाती है हाथ के। और ये देख के बोलता है जेरेमी काय तुम क्या कर रहे हो, मैजिक कितनी जल्दी कैसे खत्म हो गया। और तभी हम देखते हैं काय के अंदर से खून निकलने लगता है और अब वो दोनों वापस रियल वर्ल्ड में आ जाते हैं और देखते हैं वहां पर लिव पहुंच चुकी थी और उसने एक बड़ा सा रोड मार दिया था काय को और हम देखते हैं कि काय जमीन पे गिर जाता है। तभी एकदम जेरेमी उठता है और मारने के लिए भागता है एक तरह से लिव को, बट लिव उसे जादू से दूर फेंक के मारती है। बट तभी हम देखते हैं काय को होश आता है और वो एक पोक उसके गर्दन पे मारता है। बट तभी हम देखते हैं कि काय का जो रियल रूप है एक तरह से साइकोपैथिक रूप वो सामने आता है और एक तरह से एक बॉटल लेता है उस पर डालने लगता है और छिड़कने लगता है और बोलता है तो मैं जिंदा जला दूंगा लिव अगर मुझे मारने की कोशिश भी की तो। और वहीं हम देखते हैं लिव घायल पड़ी थी जमीन पर और तभी हम देखते हैं कि लिव बोलती है हाँ तुमने मेरे बेस्ट फ्रेंड और मेरे सबसे ज्यादा अजीज को तो मार ही दिया है, अब तुम मुझे भी मार दो। और ये कहने के बाद जो ल्यूक के इमोशंस है वो काय पे हावी हो जाते हैं, इमोशनल हो जाता है और वहां से वो हट जाता है। बट हम देखते हैं कि लिव उस पर अटैक करना चाहती है, बट उससे पहले जेरेमी उस पर अटैक करता है और हम देखते हैं काय की हालत खराब थी और काय को ले जाता है दूसरे कमरे में। और वहां पर हम देखते हैं कि ये सारी आवाजें सुनने लगी थी अलीना और बोलती है कि लिव यहाँ पर आ चुकी है काय को मारने के लिए, हमें बाहर जाना होगा। बट वो जा नहीं पाते कमरे के बाहर क्योंकि वहां पर स्पेल किया हुआ था। और उसी मोमेंट पे हम देखते हैं कि जेरेमी उसको दूसरे रूम में लेकर आ चुका है और बोलता है प्लीज मुझे बानी तक पहुंचने दो, प्लीज मुझे बानी को एक बार मिलना है, प्लीज वहां तक ले चलो मुझे। और ये कहने के बाद बहुत ही ज्यादा टेंस्ड और इमोशनल हो जाता है। और वहीं हम देखते हैं ये सब देखने के बाद काय उसे एक तरह से असेंडेंट पकड़ाता है और वापस लेके जाता है जहां पर अभी बानी बहुत ज्यादा रो रही है और उस पूरी बोतल को खत्म कर रही है और कह रही है कि अब मैं यहाँ पर अकेली नहीं रह सकती हूँ, अब मुझसे कंट्रोल नहीं होता है। वहीं हम देखते हैं अब डेमन को गुस्सा आ रहा था और सोचने लग रहा था कि मैं क्या कर सकता हूँ रूम में रहते हुए। और तभी हम देखते हैं कि वो चिमनी की दीवार तोड़ने लगता है अंदर से और ये देख के हम देखते हैं कि लिव दूसरी साइड की चिमनी पे आग खड़ी होती है। और तभी हम देखते हैं डेमन एक बोतल उठाता है और बोलता है ये इसी दिन के लिए बचा के रखी थी, उसमें सीधा आग में फेंकता है, बोतल फटती है, धमाका होता है और लिव दूर जाके गिरती है। और जैसे ही वो दूर गिरती है हम देखते हैं कि उसका स्पेल टूट चुका था। और वहां से हम देखते हैं कि इस मोमेंट पे अलीना और डेमन कमरे के बाहर जाने लगते हैं। और वहीं हम देखते हैं अदर साइड पे जेरेमी पहुंच चुका था और बानी को देखता है कि वो गाड़ी के पास बैठी हुई है और वहां पर वो गाड़ी स्टार्ट कर चुकी है इंजन को, जिससे धुआं हो रहा है कमरे के अंदर और पूरा गैराज धुएं से भर चुका है। और वहां पर हम देखते हैं बैठ के बोल रही है डेमन, तो हमने एक तरह से डिसाइड किया था कि ज्यादा दिन अगर हम ना टिक पाए तो मर जाएंगे। और उसके बाद धुआं होने लगता है और वो उसी गैराज के अंदर मरने लगती है। वहीं पर हम देखते हैं जेरेमी पहुंचता है और जेरेमी उसको बार बार कह रहा है कि प्लीज तुम ऐसे नहीं मर सकती हो, अपने आप पे कंट्रोल करो और तुम बच सकती हो, तुम हमको होप दिलवा रही हो बानी। और तभी हम देखते हैं बानी को सब सुनाई नहीं दे रहा था। उसी मोमेंट पे हम देखते हैं बानी को बार बार ट्राई करता है बट उसे नहीं हो रहा है। तो हम देखते हैं कि गुस्से में आने के बाद जेरेमी एकदम बटन पे प्रेस करता है जिससे गैरेज का दरवाजा खुलने लगता है। और ये देख के बानी को होप आने लगी थी कि शायद यहाँ पर कोई और है या फिर कोई नोटिफिकेशन या फिर एक होप दिखाई दे रही है मुझे कि मैं बच सकती हूँ। तभी वही अलीना आ जाती है डेमन के साथ और उठाने की कोशिश करते हैं। वही हम देखते हैं कि अब जेरेमी होश में आने लगा था और वही हम देखते हैं काय को अपना ब्लड पिलाता है डेमन और वो भी होश में आने लगता है। और वहीं पर हम देखते हैं कि जेरेमी बताता है अलीना से कि तुम्हें टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, बानी को एक तरह से मैसेज मिल चुका है और अब सेफ होगी। और ये करने के बाद हम देखते हैं कि वो मेन हॉल में आ जाते हैं और वहां पर देखते हैं कि पूरी पार्टी का सत्यानाश हो चुका था। और ये देखने के बाद बोलते हैं शुक्र बानी यहाँ पर नहीं है और ना क्या देखते उसकी केक की क्या हालत हो गई है। और वहीं हम देखते हैं कि वो सारा सामान उठाने लगते हैं और तभी जेरेमी बोलता है अब मैं समझ सकता हूँ कि कैसा फील कर रही है, अंदर से अकेला अलोन, इसलिए वो मरना चाहती थी और अब एक तरह से उसके पास होप है वापस आने की। और तभी हम देखते हैं कि अलीना उससे कहती है कि तुम चिंता मत करो, बानी को हम किसी भी तरह करके बचा लेंगे, तुम अपनी लाइफ में मूव फॉरवर्ड हो, कॉलेज जाओ, अपनी लाइफ बनाओ और टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, और उसे समझाने लगती है। अब हम देखते हैं लिव को जो अपने हॉस्टल वाले रूम में उठती है और वो देखते हैं यहाँ पर कैसे पहुंची। और वहीं पर हम देखते हैं कि बैठा हुआ था टायलर और बोलते हैं जैसे ही मैं होश में आया थोड़ी देर बाद, क्योंकि जैसे तुमने मुझे बेहोश कर दिया था और मैं सीधा क्या सेल्वाटोर हाउस में, मुझे पता है कुछ गड़बड़ चल रही होगी, वहां पर तुम मरी हुई पड़ी थी, नियरली मरने वाली थी, इस हालत में पड़ी थी। मैंने अलीना को किसी तरह कन्विंस किया कि तुम्हें अपना ब्लड दे और फिर मैं तुम्हें यहाँ पर लेके आया हूँ, अब तुम नॉर्मल हो चुकी हो तो मैं तुम्हें हमेशा हमेशा के लिए छोड़ के जा रहा हूँ। और ये कहने के बाद जाने लगता है और लिव बोलती है कि प्लीज तुम मेरी बात समझने की कोशिश करो, मैं अपने कवन के लिए कुछ कर रही थी। और ये कहने के बाद टायलर बोलते हैं कौन सा कवन, अगर तुम मरी जाओगी तो कौन सा कवन रहेगा, और तुम मेरे लिए अगर जिंदा नहीं रहोगी तो क्या मैटर करती हो, और मुझे तुम्हारी कोई बकवास नहीं सुननी। और ये कहने के बाद वहां से चला जाता है गुस्से में। अब हम देखते हैं कि अब मैट आ चुका था उस कॉफी के बाद सीधा गाड़ी के अंदर बैठता है और बोलता है एंजो जैसा तूने कहा था मैंने वैसा किया, बट तूने ये सब करवाया क्यों है। और ये कहने का बोलता है मुझे टेस्ट करना था सारा को कि वो कितने इनोसेंट है और ऊपर से मुझे लास्ट लिविंग सेल्वाटोर से एक तरह से बदला भी लेना होगा, मैं उसकी लाइफ में चला जाऊंगा, मैं उसको बैक करवाऊंगा कि मैं उसे वैम्पायर में कन्वर्ट कर दूं और ये एक तरह से मेरा बदला रहेगा सेल्वाटोर्स के साथ। और हम देखते हैं मैट इस पे एग्री नहीं करता बट अब एंजो अपने मन की करने वाला था। अब हम देखते हैं कि अब अलीना सीधे आ चुकी है रात के टाइम पे डेमन के पास और बोलती है मुझे पता है तुम्हें बहुत सारे डाउट हैं कि मैं तुमसे क्यों नहीं मिलने आई, बट थिंग इज जब भी मैं तुमसे दूर जाने की कोशिश करती हूँ तुम्हारे पास और खिंची आती हूँ, चाहे मैं वैम्पायर हूँ या ना हूँ, मेरा डिसीजन एक ही है, चाहे मेरी मेमोरी हो या ना हो, डिसीजन इज कि मैं तुम्हारे साथ रहना चाहती हूँ और मैं तुमसे बहुत ज्यादा प्यार करती हूँ। और यही एक तरह से रियलिटी है। और ये करने के बाद उसके पास आती है और उसे किस करने लगती है। वहीं पर हम देखते हैं कि इस टाइम पे जेरेमी अपना एडमिशन फॉर्म वापस निकालता है भरने के लिए, क्योंकि उसे कॉलेज जाना है और अपनी लाइफ में आगे मूव फॉरवर्ड होना चाहता है। और वहीं हम देखते हैं स्टेफन और कैरोलाइन इस टाइम पे साथ थे उसी घर के अंदर और एक दूसरे के लिए बहुत ही ज्यादा रोमांटिक फील कर रहे हैं। अब हम देखते हैं लास्ट सीन में बानी वापस रूम में आ चुकी थी और उसने मरने का प्लान कैंसिल कर चुका था। और वहां पर देखती है कि जो बुक नीचे गिरी हुई है और जैसे वो उठाती है वहां पर देखती है कि एक लोकेशन टिक करी हुई थी जो डेमन ने बहुत पहले की थी एटलस के अंदर, और वहां पर मार्क किया हुआ था जहां पर साइलस का एक तरह से टूम स्टोन है। और ये देखने के बाद वो समझ जाती है डेमन तुम बहुत ही ज्यादा जीनियस हो। अपना सारा बैग पैक करती है और वहां से निकल जाती है उस लोकेशन पे जाने के लिए। और एपिसोड नंबर 13 यहीं पर खत्म होता है। Guys I hope you like this video, अच्छा लगे तो जरूर लाइक करो, दोस्तों के साथ शेयर करो, लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। मैं ट्राई करूंगा अपना बेस्ट कि मैं आपको ज्यादा से ज्यादा एंटरटेनमेंट दे पाऊं, ज्यादा से ज्यादा सीरीज दे पाऊं। बट द थिंग इज मेरे एग्जाम आ रहे हैं गाइस, तो मैं थोड़ी बहुत कम करूंगा कुछ दिनों के लिए, बट फिर से जैसे एग्जाम खत्म होते हैं मैं डेली 1 से 2 वीडियो डेली अपलोड करूंगा। तो प्लीज जरूर सब्सक्राइब करो, चैनल को लाइक करो। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, sayonara, tata and take care.